हेलो बच्चों, this is me Mahima and मेरे साथ आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं Worksheet नंबर 19 जो कि 21 August 2021 के लिए है। Class 10 Social Science की Worksheet हम सॉल्व करने जा रहे हैं जिसका आज का टॉपिक है रिसोर्स और इसका सब टाइटल है सॉइल इरोजन। ठीक है, आज का टॉपिक जो है हमारा रिसोर्स है जिसका सब टाइटल है सॉइल इरोजन। तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक। तो The denudation of the soil cover and subsequent washing down is described as soil erosion. ठीक है, लगातार जब मिट्टी का कटाव या बहाव होता है तो उसके कारण मिट्टी एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित हो जाती है और उसी को सॉइल इरोजन कहा जाता है। The process of soil formation and erosion go on. अब क्या होता है कि जो प्रोसेस होता है सॉइल के बनने का और सॉइल के इरोज होने का, ठीक है, अपरदन होने का, दोनों एक साथ चलता रहता है। यानी कि एक तरफ मिट्टी बनती रहती है और दूसरी तरफ उसका कटाव और बहाव भी होता रहता है। अगर ये दोनों चीज़ एक साथ ना हो तो संतुलन बिगड़ सकता है, इसीलिए दोनों का एक साथ होना ज़रूरी होता है। आगे इसके बीच में जो बैलेंस होता है वो इसीलिए होता है क्योंकि जैसे आपने देखा है कि तेजी से हवा चलती है या पानी बहता है तो मिट्टी उसके साथ बह जाती है, लेकिन जो छोटे-छोटे कंकड़ उसके साथ बचते हैं वो कंकड़ दबने से धीरे-धीरे करके पिस जाते हैं और उनसे मिट्टी बन जाती है। तो इस तरीके से जिस जगह की मिट्टी बह जाती है उस जगह नई मिट्टी बन जाती है। Some time this balance is disturbed. कई बार क्या होता है कि ये जो बैलेंस होता है ये बिगड़ जाता है ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से। जो हम मानव हैं, हम कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जिसके कारण जो होता है ये जो बैलेंस है मिट्टी बनने और अपरदन होने का एक साथ वो बिगड़ जाता है। या तो अपरदन बहुत तेजी से होने लगता है और मिट्टी का बनना जो होता है वो स्लो हो जाता है, जिसके कारण जो बैलेंस है वो बिगड़ जाता है। और जैसे कि इसका एग्जाम्पल है deforestation, overgrazing, construction and mining etcetera. ठीक है, बहुत ज़्यादा पेड़ों को काटना, जंगलों को काटना यानी कि डिफॉरेस्टेशन करना, ओवरग्रेजिंग यानी कि बहुत ज़्यादा पशुओं को चराना, कंस्ट्रक्शन करना, ठीक है, और माइनिंग करना यानी कि वो जो खनिज वगैरह निकालने के लिए खुदाई की जाती है। तो इससे क्या होता है, सॉइल इरोजन बहुत ज़्यादा होने लगता है। While natural force like a wind, glacier and water led to soil erosion. और कुछ नेचुरल रीजंस भी हैं जैसे कि बहुत तेज़ हवा चलना, ग्लेशियर्स और जो वाटर लेड्स हैं, इन सब के कारण भी सॉइल इरोजन होता है। आगे देख लेते हैं types of soil erosion. Soil erosion कितने टाइप के होते हैं, तो मेनली 4 टाइप्स के होते हैं जो यहाँ आपको दिखा रखे हैं। Number 1 gullies, number 2 sheet erosion, wind erosion and defective methods of farming. ठीक है, तो ये 4 तरीके हैं जिससे सॉइल इरोजन बहुत ज़्यादा होता है। आगे देख लेते हैं।
Gullies. The running water cuts through the clay soil and make deep can, uh, channels as gullies. होता क्या है कि जो बहता हुआ पानी होता है, आपने कई बार देखा होगा जब तेजी से बारिश होती है, बह, पानी बहुत प्रेशर से बहता है तो अपने साथ ऊंचे एरिया से मिट्टी को बहा के ले आता है नीचे हिस्से में, और निचले हिस्से में जब पानी बहता है तो आपने देखा है जिस रास्ते से पानी बहता है वहाँ एक रास्ता बन जाता है पानी की वजह से, ठीक है। किनारे किनारे मिट्टी जमा हो जाती है और सेंटर से साइड साइड में जब मिट्टी कलेक्ट हो जाती है तो सेंटर से पानी बहता है, एक रास्ता बना लेता है, उसी को बोलते हैं ये gullies. The land become unfit for cultivation. और जो ये गुलीस बन जाते हैं पानी में, वो क्या कर देते हैं, वो जमीन जो होती है उसका उपजाऊपन खत्म होने लगता है, जिसकी वजह से उसे बैड लैंड भी कहा जाता है। चंबल बेसिन जो है वहां पर इस तरह के लैंड पाए जाते हैं और चंबल बेसिन में इस तरह के लैंड को रिवाइंस कहा जाता है। नेक्स्ट है sheet erosion. Sometime water flows as a sheet over large areas down slope. कई बार क्या होता है कि ऊंचाई से पानी जब नीचे की तरफ बहता है तो बहुत लंबे एरिया में फैल कर पानी बहता है। जैसे एक होता है ना पतला सा पानी एक किनारे से बह रहा है, ऐसा नहीं, जब बहुत सारा पानी फैल कर बहता है ऊपर से नीचे की तरफ तो क्या करता है कि पानी जो है वो अपने साथ ढेर सारी मिट्टी को घोल लेता है और घुली हुई मिट्टी पानी के साथ ऊपर से नीचे बह जाती है, उसे ही शीट इरोजन कहते हैं। In such cases the top soil is washed away. जो ऊपरी मिट्टी होती है पानी के सतह की, वो पानी के साथ बह जाती है, ठीक है, ऊपरी मिट्टी पानी के सतह के साथ बह जाती है और नीचे आ जाती है। This is known as sheet erosion, इसी को शीट इरोजन कहा जाता है। नेक्स्ट है wind erosion. Wind blows loose soil off flat और sloping down land as a wind erosion. जो मिट्टी की ऊपरी सतह होती है उसमें जो लूज सॉइल होती है, कुछ मिट्टी जो होती है जमीन के अंदर दबी हुई होती है, ठीक है, उसकी बात हम नहीं कर रहे। लूज सॉइल जो ऊपर हल्की सी मिट्टी होती है, जब तेज हवा चलती है तो तेज हवा के साथ जो वो लूज सॉइल होती है वो हवा के साथ बहकर एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट हो जाती है और उसी को विंड इरोजन कहा जाता है। नेक्स्ट है डिफेक्टिव मेथड्स ऑफ फार्मिंग, ठीक है, फार्मिंग यानी कृषि का गलत तरीके से कृषि करना भी कहीं ना कहीं सॉइल इरोजन का कारण होता है। Soil erosion is also case due to defective method of farming, ploughing in a wrong way, यानी कि जुताई गलत तरीके से करना, उससे भी क्या होता है कि सॉइल इरोजन होता है। Up and down the slope from channel for the quick flow of water leading to soil erosion, ठीक है। नेक्स्ट है कि अप एंड डाउन जो होता है स्लोप में, मतलब स्लोप मीन्स होता है ढलान, और जो अभी हमने चैनल्स की बात की थी कि जब पानी एक पतला रास्ता बना के एक जगह से बहने लगता है तो क्या करता है, वो एक रास्ता क्रिएट कर लेता है, एक चैनल क्रिएट कर लेता है, और वो जो चैनल होता है उसमें जो बीच बीच में गड्ढे बन जाते हैं उसमें जगह जगह पानी भर जाता है, जिसके कारण मिट्टी का उपजाऊपन खत्म होने लगता है, और ये गलत जुताई के कारण होता है।
This is most important renewable resource, natural resource. जो सॉइल है वो हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है और रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स है जो कि अपने टाइम टू टाइम रिन्यू होती रहती है, बट इसका बैलेंस नहीं बिगड़ना चाहिए। It takes millions of years to become a few centimetre of soil. कुछ सेंटीमीटर नई मिट्टी को बनने के लिए लाखों साल लग जाते हैं। तो इसीलिए ज़रूरी होता है कि जो मिट्टी है उसे उसका अपरदन बहुत तेज़ी से ना हो। अगर थोड़ा-थोड़ा अपरदन होता है तो उससे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में अपरदन होता है तो इफेक्ट करता है, क्योंकि सॉइल जो क्रिएट होती है उसकी प्रोसेस बहुत स्लो होती है। Overuse leads to degradation, degradation in quality, therefore it is necessary to be protected. क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ किया जाता है सॉइल का, जिसकी वजह से जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा अनुपजाऊ होती जा रही है। इसीलिए उसका संरक्षण करना यानी कि उसको सेव करना, उसको कंजर्व करना बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। आगे देख लेते हैं methods of soil conservation. Soil conservation के मेथड्स क्या हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहला मेथड जो है वो है एफॉरेस्टेशन। क्या है एफॉरेस्टेशन? यानी कि बहुत सारे पेड़ लगाना। दूसरा है कॉन्टोर प्लगिंग, ठीक है, कॉन्टोर प्लगिंग मतलब इस तरह की जुताई करना जिससे कि, सही तरीके से जुताई करना, जिससे कि मिट्टी का उपजाऊपन खत्म ना हो, मिट्टी खराब नहीं होनी चाहिए। स्ट्रिप क्रॉपिंग, स्ट्रिप क्रॉपिंग का मीनिंग होता है कि एक ही जमीन पर एक ही समय में एक से अधिक फसल उगाना। उससे दो बेनिफिट होते हैं। एक क्या होता है कि एक फसल जो बहुत ज्यादा मिट्टी का, आ, मिट्टी के, उसमें मिट्टी का, मिट्टी के अंदर नाइट्रोजन और कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो फसल उगाने के लिए अच्छे होते हैं। तो आ, किसी ऐसी एक फसल को, दो या तीन फसल को मिक्स करके उगाते हैं कई बार किसान। उससे क्या होता है, एक फसल उसमें ऐसी होती है जो मिट्टी से ज्यादा मात्रा में नाइट्रोजन लेती है और दूसरी फसल ऐसी होती है जो बहुत कम मात्रा में लेती है, यानी कि वो मिट्टी का बैलेंस नहीं बिगड़ने देते, मिट्टी के बैलेंस को बना के रखते हैं और इससे जमीन की उपजाऊपन भी बढ़ती है, खत्म नहीं होती है। तो स्ट्रिप क्रॉपिंग भी उसी का एक पार्ट है। उसके बाद है शेल्टर बेल्ट्स, ठीक है। तो ये कुछ तरीके हैं सॉइल कंजर्वेशन के, जिसके बारे में डिटेल में हम नेक्स्ट Worksheet में पढ़ेंगे। तो चलिए आज की Worksheet को फिनिश करने के बाद देख लेते हैं आज हमें क्या-क्या क्वेश्चंस दिए गए हैं। Answer the following question. Question number 1 है write your views on the method of soil conservation. Number 2, describe the types of soil erosion. And number 3, make a list of cases which are responsible for soil erosion in your area. तो बात करते हैं अब सभी क्वेश्चंस के आंसर्स की। तो चलिए देख लेते हैं आज के सभी प्रश्नों को। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, Write your views on method of soil conservation, यानी कि सॉइल कंजर्वेशन के आपको जो मेथड्स हैं उनके ऊपर अपने व्यूज बताने हैं। तो methods of soil conservation, afforestation, crop rotation, strip cropping and contour ploughing, ये मेथड्स हैं सॉइल कंजर्वेशन के। एफॉरेस्टेशन मतलब होता है बहुत सारे पेड़ लगाना, यानी बहुत सारे पेड़ पौधे लगाने से क्या होता है, मिट्टी का कटाव रुक जाता है, क्योंकि पेड़ों की जो जड़ें होती हैं वो मिट्टी को होल्ड करके रखती हैं, जिससे कि मिट्टी का कटाव या बहाव नहीं होता है। क्रॉप रोटेशन मतलब होता है एक जमीन पे एक से अधिक फसल को रोटेट करके लगाना, जिससे कि मिट्टी का उपजाऊपन समाप्त ना हो। एंड स्ट्रिप क्रॉपिंग का मतलब होता है स्ट्रिप, जैसे कि जमीन के ऊपर लंबी लंबी, सपोज ये आपकी फील्ड है और इस पे इस तरीके से स्ट्रिप्स बना दी जाती है और इन्हीं पे फसल लगाई जाती है। स्ट्रिप्स तो बीच में खाली जगह छोड़ दी जाती है, उसे ही स्ट्रिप क्रॉपिंग बोलते हैं। कॉन्टोर प्लगिंग होता है। तो ये ऐसे तरीके हैं जिससे कि सॉइल कंजर्वेशन किया जा सकता है। आगे देख लेते हैं। Conservation of soil has become very important today's era because nowadays farmer use more and more chemical fertilizers and pesticides uh, in the desire for more yield on less land. आजकल कम जमीन पे ज्यादा उत्पादन होने की लालसा रखने के कारण किसान जो है वो आ, बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स का यूज़ करने लगे हैं, जिससे कि ज़मीन का उपजाऊपन भी समाप्त होने लगा और जो फसल उससे उपलब्ध होती है वो भी खाने के लिए, सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है। तो इसलिए आजकल सॉइल कंजर्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू है describe the types of soil erosion. तो टाइप्स ऑफ सॉइल इरोजन है number one gullies. The running of water cuts through the clay soil and make deep uh, channels as gullies. This kind of land becomes unfit for cultivation and is known as gullies. ठीक है, यहाँ पे gullies लिख लेना आप इस तरीके से। तो इसका मतलब ये होता है कि जो बहता हुआ पानी है, जब वो प्रेशर से बहता है तो एक रास्ता बनाते हुए जाता है, एक गहरा सा रास्ता बनाते हुए जाता है, जो धीरे धीरे उस जगह की मिट्टी का उपजाऊपन समाप्त करते जाता है और इसी को गुलीज कहा जाता है। ऐसी जमीन, जिस जमीन पे ऐसा ये सिचुएशन क्रिएट होती है, वो उपजाऊपन उसका समाप्त हो जाता है और कृषि के लिए वो अच्छी नहीं रहती है। नंबर दो, शीट इरोजन। शीट इरोजन क्या होता है? Sometime water flows as a sheet cover large areas down slope. In such cases top soil is washed away and this is known as sheet erosion. Sheet erosion का मतलब होता है जब पानी फैल कर, चारों तरफ फैल कर ऊपर से नीचे की तरफ बहता है, तो वो पानी अपने साथ पानी के साथ साथ मिट्टी को भी बहा कर ले जाता है, उसे ही शीट इरोजन कहते हैं। नेक्स्ट है विंड इरोजन। जब तेज हवा अपने साथ ढेर सारी मिट्टी को उड़ा के एक जगह से दूसरे जगह ले जाता है, उसे विंड इरोजन कहते हैं। तो wind blows loose soil off flat और स्लोपिंग land is known as wind erosion. ठीक है, जब तेज हवा चलती है तो आंधी या हवा टाइप जो होती है वो अपने साथ ऊपर की जो लूज सॉइल होती है, मिट्टी जो होती है कुछ नीचे वाली जमी हुई मिट्टी होती है, ऊपर वाली जो हल्की लूज सॉइल होती है वो हवा जो होती है उस मिट्टी को अपने साथ बहा कर ले जाती है, उसे ही विंड इरोजन कहते हैं। नेक्स्ट है defective methods of farming. Farming के लिए डिफेक्टिव मेथड यूज करना भी अपने आप में सॉइल इरोजन का एक कारण होता है। Soil erosion is also case due to defective method of farming, यानी गलत तरीके से जुताई करना, गलत तरीके से हल चलाना, इससे भी क्या होता है कि जो मिट्टी का उपजाऊपन होता है वो समाप्त होने लगता है। अगर गलत तरीके से जुताई की जाती है तो जगह जगह जमीन पर गड्ढे बन जाते हैं, उन गड्ढों में पानी कलेक्ट हो जाता है और जो कि मिट्टी का उपजाऊपन समाप्त करने लगता है। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, make a list of cases which are responsible for soil erosion in your area. आपके एरिया में सॉइल इरोजन के लिए कौन से रीजंस रिस्पॉन्सिबल है वो बताना है। तो cases of soil erosion around us, हमारे आसपास के एरिया में सॉइल इरोजन का कारण है नंबर एक शीट इरोजन एंड नंबर दो विंड इरोजन। दो चीजों से सॉइल इरोजन होता है, sheet and wind. Due to hilly land in our region, हमारे रीजन में हिली लैंड होने के कारण mostly sheet erosion and wind erosion take place. ठीक है, तो ज्यादातर शीट इरोजन और विंड इरोजन होता है। तो ये है आज के हमारे सभी प्रश्न और उनके उत्तर। आई होप आपको समझ में आए होंगे और वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।